हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हम Lucent GK जो सीरीज़ हमने स्टार्ट कर रखी थी top 1000 क्वेश्चन, उसका आखिरी पार्ट है, ठीक है। तो इससे पहले आपके 9 पार्ट आ चुके हैं, यदि आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में ज़रूर देखिएगा या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप हरियाणा सेट की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आप देखिएगा, यदि आप हरियाणा सेट की तैयारी कर रहे हैं और उसके लिए टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा, परीक्षा ऐप से आप लोगों को लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से परीक्षा ऐप को डाउनलोड करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे और वहाँ पर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करेंगे तो जैसे ही आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे वहाँ पर आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। कूपन कोड ध्यान रखिएगा, कूपन कोड है यहाँ पर BHUPPI 50, ठीक है, बोपी 50। जैसे ही आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे आपको 50% वहाँ पर ऑफ मिल जाएगा टेस्ट सीरीज़ पर। तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा ये आखिरी पार्ट है, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप कंप्लीट 1000 क्वेश्चन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो का पहला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुष स्त्री अनुपात कितना है? तो कितना है भाई, 940। कितना है, 940 है। आगे चलते हैं, यदि आपको 940 ना मिले तो 943 भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है, तो कोई एक आप लगाएंगे। आगे है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं का प्रति हजार पुरुष पर अनुपात जो है सबसे कम है? तो किसका है भाई, वो हरियाणा का है, ठीक है। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिकतम है? तो सबसे अधिकतम किसका है, बिहार का। अगला है, एनटीपीसी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो एनटीपीसी क्या है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी कि राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम का मुख्यालय कहाँ पर है, नई दिल्ली में है। अगला है, भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री कहाँ पर स्थित है? तो यह आर्कटिक क्षेत्र में है। अगला है, राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो राष्ट्रीय जो संग्रहालय है ये कहाँ पर स्थापित किया गया था, कोलकाता में। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? तो भाई किसे चुना गया था? तो ये थे सच्चिदानंद सिन्हा को। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमारी ये कंप्लीट हो जाएगी सीरीज 1000 क्वेश्चन की, तो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है ये। अगला है, भारतीय संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? तो कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं भाई, 6 मूल अधिकार। नेक्स्ट प्रश्न है, 42वें संशोधन द्वारा प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो वो कौन से 3 शब्द थे जो प्रस्तावना में जोड़े गए थे? तो वो थे समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता।
नेक्स्ट है, भारत में सबसे अधिक वर्षा किस मानसून से होती है? तो कौन सा मानसून है भाई जिससे सबसे अधिक वर्षा जो है भारत में होती है? तो वो है दक्षिण पश्चिमी मानसून। नेक्स्ट है, भारत में औसतन वर्षा कितनी होती है? तो औसतन जो वर्षा होती है वो होती है 118 सेंटीमीटर। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न, दक्षिण जो पश्चिमी मानसून है किस राज्य में सबसे पहले प्रवेश करता है? तो अभी हमने बात की सबसे ज़्यादा जो बारिश होती है कौन से होती है? दक्षिण पश्चिम से। और सबसे पहले ये भारत में कहाँ पर प्रवेश करता है? तो देखिएगा सबसे नीचे जो है केरल, केरल में सबसे पहले ये प्रवेश करता है। नेक्स्ट है, दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण कब आरंभ हुआ? तो जो रंगीन प्रसारण शुरू हुआ था दूरदर्शन के द्वारा ये होता उन्नीस सौ बयासी में। अगला है, विश्व वन्यजीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? तो वो कौन सा पशु है भाई? वो है पांडा। नेक्स्ट है, विश्व के सबसे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क का नाम क्या है? तो सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है? इंटरनेट। ठीक है, नेटवर्कों का नेटवर्क किसको कहते हैं? इंटरनेट को कहते हैं। अगला है, ईमेल के जन्मदाता कौन है? तो इलेक्ट्रॉनिक मेल यानी कि इसके जन्मदाता कौन है? रे टॉमलिंसन। अगला है, डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक कौन है? तो यह है टिम बर्नर्स ली। अगला है, एच टी टी पी का पूर्ण रूप क्या है? Hypertext transfer protocol. तो हमने कंप्यूटर की भी सीरीज स्टार्ट कर रखी है, वो भी आप जरूर देखिएगा, उसका भी हर एक चीज़ का आपको प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएगी, एक बार प्लेलिस्ट पर आप जरूर देखिएगा। नेक्स्ट है, दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से है? तो तीरंदाजी से। नेक्स्ट है, भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य कितनी भाषाओं में लिखा होता है? तो जो करेंसी नोट होता है भारत का, उसमें जो मूल्य लिखा होता है भाई कितनी भाषाओं में लिखा होता है? तो वो लिखा होता है सत्रह भाषाओं में। नेक्स्ट है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की जो क्रांति हुई थी कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी में। नेक्स्ट है, दुनिया के मजदूर एक हो का नारा किसने दिया था? तो ये किसने दिया था भाई? कार्ल मार्क्स ने। नेक्स्ट है, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है? तो ये है फ्रांस क्रांति की देन। ठीक है, फ्रांस की राज्य क्रांति की देन है। नेक्स्ट है, एशिया का नोबेल जो पुरस्कार है किसे कहा जाता है? तो एशिया का जो नोबेल पुरस्कार है किसको कहते हैं? मैगासेसे पुरस्कार को। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी जो गैस है वो कौन सी है? तो सी एफ सी है, जो ओजोन को सबसे ज्यादा क्या पहुंचाती है हानि? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सी एफ सी की फुल फॉर्म भी आपसे कई बार पूछ ली जाती है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन आप याद रखेंगे। अगला है सी पी यू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये तो आपको पता होगा। अगला है, सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो आठ है संख्या। अगला है, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है तो कौन सा ग्रहण लगता है? तो भाई कौन सा ग्रहण लगता है जब चंद्रमा, ये आपका क्या है, सन है, और ये पृथ्वी है, अर्थ है, और इसके बीच में जब चंद्रमा आता है तो उसको हम बोलते हैं सूर्य ग्रहण।
अगला है, जल का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो वर्षा का जल है। अगला है, भारत में किस प्रकार की विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो कौन सी प्रकार की विद्युत है भाई? वो है ताप विद्युत। अगला है, रेडियो तरंगे वायुमंडल की किस सतह से परिवर्तित होती हैं? तो आयन मंडल से होती है। कौन से होती है? आयन मंडल से। अगला है, हवाई जहाज वायुमंडल की किस परत में उड़ते हैं? तो वो तो उड़ते हैं भाई समताप मंडल में। नेक्स्ट है, क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई कितनी होती है? तो 18 किलोमीटर। नेक्स्ट है, भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून किन महीनों में सक्रिय रहता है? तो सबसे पहले हमने दो क्वेश्चन भी पढ़े हैं। सबसे पहले किस राज्य में प्रवेश करता है? केरल में। और सबसे ज़्यादा वर्षा होती है वो किससे होती है? इसी से होती है। और ये कब सक्रिय रहता है? तो ये रहता है जून से सितंबर तक, जून से सितंबर तक। नेक्स्ट है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? तो ये है आत्माराम पांडुरंग। अगला प्रश्न है, कोलकाता में मिशनरी ऑफ चैरिटी संगठन की स्थापना किसने की थी? तो मिशनरी ऑफ चैरिटी की जो स्थापना है ये किसने की थी? तो ये की थी मदर टेरेसा ने। तो इसकी पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर ले, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी थाउजेंड क्वेश्चंस की। नेक्स्ट है, लेडी विद द लैंप के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो ये है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। नेक्स्ट है, कौन सी गैस जलने में सहायक होती है? तो कौन सी गैस होती है भाई? ऑक्सीजन गैस होती है जो जलने में सहायक होती है। अगला है, वायुमंडल का कितना भाग उनतीस किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है? तो कौन सा भाग है भाई? वो आपका सत्तानवे प्रतिशत भाग है जो उनतीस किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? तो चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग सेना में, तो वो क्या था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कारण था। अगला है, सन 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की? तो मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी भाई? आगा खां और सलीमुल्लाह खान ने। आगा खां और सलीमुल्लाह खान ने। अगला है, भारत में डाक टिकट पहली बार कब चली? तो पहली बार जो डाक टिकट चली थी भारत में वो कब चली थी? अठारह सौ चौवन में। अगला है, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त कब और किसने लागू किया? तो जो स्थायी बंदोबस्त है भाई ये सत्रह सौ तिरानवे में, ये किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। नेक्स्ट है, पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में किसके बीच लड़ी गई? तो सबसे पहले तो पूछा जाता है पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? तो 1526 में। और ये किस किस के बीच लड़ी गई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में। नेक्स्ट है, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दिल्ली में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई? तो वो कौन थे भाई? हुमायूं।
नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनवाया? तो फतेहपुर सीकरी में जो बुलंद दरवाजा बनवाया था किसने बनवाया था बुलंद दरवाजा? ये अकबर ने बनवाया था। और ये कि, किस उपलक्ष्य में बनवाया था? तो ये बनवाया था भाई गुजरात की विजय के उपलक्ष्य में। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला है, भू राजस्व की धैशाला पद्धति किसने लागू की? तो ये किसने की थी? अकबर ने। नेक्स्ट है, औरंगाबाद में ताजमहल की प्रतिकृति यानी कि जो हूबहू रेप्लिका जिसको हम बोलते हैं नकल किसने बनवाई थी? तो ये बनवाई थी औरंगजेब ने। अगला है, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? तो इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। नेक्स्ट है, कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो कांग्रेस की जब स्थापना हुई तो उस समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड डफरीन। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो कौन सा है भाई? अरब प्रायद्वीप। नेक्स्ट है, पश्चिमी घाट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट हैं आपके, तो इनको अन्य हम किस नाम से जानते हैं? सह्याद्री पर्वत। अगला है, तंबाकू के धुएं में कौन सा हानिकारक तत्व पाया जाता है? तो यह है निकोटीन। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने समय के लिए लागू रहता है? तो छह महीने के लिए। अगला है, गुब्बारों में गैस का प्रयोग होता है तो हम हीलियम गैस का उपयोग करते हैं गुब्बारों में। अगला है, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन सा अंग करता है? तो ब्लड बैंक का कार्य कौन करता है मानव शरीर में? तो ये करता है स्प्लीन, जिसको तिल्ली या प्लीहा भी हम बोलते हैं। नेक्स्ट है, गाय के दूध का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये होता है कैरोटीन की उपस्थिति के कारण। अगला है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो ये एक दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो ये किसने किया था भाई? पिंगली वेंकैया ने। नेक्स्ट है, 1815 में आत्मीय सभा का गठन किसने किया था? तो 1815 में जो आत्मीय सभा है इसका गठन किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। नेक्स्ट है, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो ये होती है भाई स्थितिज ऊर्जा यानी कि पोटेंशियल एनर्जी। नेक्स्ट है, प्रतिरोध का मात्रक कौन सा है? तो प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस की जो एसआई यूनिट होती है तो क्या होती है? ओम, जिसको हम डिनोट करते हैं सिंबल से। नेक्स्ट है, फ्यूज की तार किस पदार्थ की बनी होती है? तो वो बनी होती है टिन और शीशे के मिश्रण की। अगला है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? थॉमसन ने। अगला है, गुरुत्वाकर्षक के नियम किसने बनाए? तो ये किसने बनाए थे? न्यूटन ने। अगला है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? तो परमाणु बम का जो आविष्कार किया था ये किसने किया था? रॉबर्ट ओपनहाइमर ने।
नेक्स्ट है, इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली जो होती है किस धातु से बनाई जाती है? तो ये बनाई जाती है नाइक्रोम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। यदि आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि जब कभी भी वीडियो आए तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। नेक्स्ट है, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किसके अयस्क हैं? तो ये है लोहे के। अगला प्रश्न है, कार की बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग होता है? तो ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय जो मूल मात्रक है उनकी जो मूल मात्रक है उनकी संख्या बतानी है कितनी है? तो ये है सात। अगला प्रश्न है, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी भाई गोपाल कृष्ण गोखले ने, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो ये किया था मौलाना मोहम्मद अली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि लौटा दी थी? तो सर की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने कब लौटाई थी? तो जलियांवाला जो बाग हत्याकांड हुआ था उसके बाद लौटा दी थी। अगला है, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो ये है टोक्यो, जहां पर ओलंपिक भी गेम हुए थे। अगला है, डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल, सफेद रक्त कण का कार्य क्या होता है? रोग प्रतिरोधक क्षमता। अगला है, अर्थशास्त्र का जो जनक है वो कौन कहते हैं? तो उनको हम बोलते हैं एडम स्मिथ को। अगला है, बीजक जो है ये किसकी रचना है? तो ये है संत कबीरदास की। अगला है, चांद बीबी कहाँ की शासक थी? तो चांद बीबी भाई कहाँ की शासक थी? तो ये थी अहमदनगर की। नेक्स्ट प्रश्न है, इंटरनेट द्वारा संदेश भेजना क्या कहलाता है? तो हम बोलते हैं इसको ईमेल यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल। नेक्स्ट है, मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? मैराथन दौड़ जो होती है उसकी दूरी कितनी होती है? तो 26 मील तीन सौ पिचासी गज यानी कि लगभग बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर। अगला है, समुद्र जल से शुद्ध जल किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जाता है? यदि समुद्र जल है उससे हमें शुद्ध जल निकालना है तो वो होता है आसवन के प्रक्रिया से, डिस्टिलेशन की मदद से। नेक्स्ट है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो यह है झेलम नदी पर। नेक्स्ट है, लोकसभा की जो बैठक आयोजित करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति यानी कि जो कोरम होता है वो कितना होना चाहिए? तो वो होना चाहिए एक बटा दस। अगला है, भारत में कौन सी जलवायु पाई जाती है? तो ये है उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। नेक्स्ट है, किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? तो ये होता है काली मिट्टी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? तो ये होता है लो ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट है, भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर खेती होती है? तो इक्यावन प्रतिशत क्षेत्रफल पर। अगला है, भारत के पूर्वोत्तर के राज्यों में जंगलों को काटकर जो खेती की जाती है उसको क्या कहते हैं? तो वो होती है भाई जूम खेती, जूम बोलते हैं हम उसको। अगला है, भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो ये होता है कर्नाटक में। नेक्स्ट है, टेस्ट मैचों में भारत की ओर से पहला शतक किसने लगाया था? तो ये लगाया था लाला अमरनाथ ने। नेक्स्ट है, पोलो खेलते समय किस भारतीय बादशाह की मृत्यु हुई थी? तो ये थे कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन थे ये? कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट है, भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो ये कौन है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति स्थल किसका समाधि स्थल है? तो ये है इंदिरा गांधी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान की जो संसद है उसका नाम क्या है? तो वो हम बोलते हैं डाइट को। तो जितनी भी आपकी संसद है यानी कि उनके जो नाम है मैंने अलग से ट्रिक डाली हुई है, तो आप प्लेलिस्ट देखेंगे स्टैटिक जीके की, वहां पर आपको कंप्लीट है। तो हर एक देश की जो संसद है उसको हम किस नाम से बोलते हैं वहां पर आपको मैंने विद ट्रिक करवाए हुए हैं, तो आप स्टैटिक जीके के प्लेलिस्ट में देखेंगे वहां पर आपको ज़रूर मिल जाएंगे। नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पाँच जून को। नेक्स्ट है, सिकंदर और पोरस की लड़ाई किस नदी के किनारे लड़ी गई थी? तो ये लड़ी गई थी झेलम नदी के किनारे। नेक्स्ट है, डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार संविधान का जो दिल है तो हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हम किसको बोलते हैं? तो ये बोलते हैं हम संवैधानिक उपचारों का अधिकार को। नेक्स्ट है, दिल्ली और कोलकाता किस हाईवे से जुड़े हैं? तो ये नेशनल हाईवे दो से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है? तो भाई कौन सा चैनल है? तो वो है दस डिग्री चैनल। अगला है, अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? तो वो थे वी डी सावरकर। तो ये थे आज की वीडियो के हमारे टॉप हंड्रेड क्वेश्चन। तो इसी तरह से हमने लूसेंट की थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज को कंप्लीट कर लिया है। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए। यदि आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे तो ज़रूर देखिएगा, आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सीरीज। और इसकी आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। My exam by भूपी आप सर्च करेंगे टेलीग्राम चैनल, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।